नमस्कार दोस्तों, मैं किशोर कुमार सक्षम क्लासेस के इस चैनल पे आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लेकर आए हैं 1857 की kranti, जो जो कंपटीशन के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आईएएस, आरएस और अन्य दूसरे वनडे एग्जाम सब में ये 1857 की kranti से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। यह कथन किसका है? 1857 की kranti से संबंधित एक कथन है। यह कथन किसका है कि भारतीय क्रांतिकारियों में यहाँ सोई हुई औरत अकेली जागृत मर्द थी। यह कथन है यूरोज का। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। यूरोज का कथन है और यह कथन है झांसी की रानी के संबंध में। झांसी की रानी, रानी लक्ष्मीबाई के संबंध में। रानी लक्ष्मीबाई लड़ते लड़ते जब शहीद हो गई थी तो उसके बारे में यूरोज ने यह कथन कहा था। यूरोज ने झांसी पर नियंत्रण पाया था। हेवेलॉक और आउट्रम, हेवेलॉक और आउट्रम ने लखनऊ, लखनऊ पर नियंत्रण के लिए लड़ाई लड़ी थी हेवेलॉक और आउट्रम ने। कॉलिन कैम्पबेल ये था सेनापति। 1857 की kranti के समय ही इसकी नियुक्ति हुई थी, उसके दौरान ही ये था सेनापति था, मुख्य सेनापति। और हडसन ने दिल्ली पर, दिल्ली पर नियंत्रण स्थापित किया था। हडसन और दूसरा है निकलसन। हडसन, निकलसन तो दिल्ली पर नियंत्रण प्राप्त किया। कॉलिन कैम्पबेल सेनापति था उस समय, जो ईस्ट इंडिया कंपनी का मेन सेनापति ये था। हीरोज ने झांसी, झांसी पे नियंत्रण प्राप्त किया और हेवेलॉक और आउट्रम ने लखनऊ रेजिडेंसी को जीतने के लिए प्रयास किया था। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 2, रानी की लक्ष्मीबाई को इतिहास में कौन सी संज्ञा दी गई? महक परी, महल परी, महक सुंदरी या भारत कोकिला? तो रानी लक्ष्मीबाई को तो दी गई है महल परी की संज्ञा, और ये जो महक परी है ये है, बेगम हजरत महल को दी गई है उपाधि, बेगम हजरत महल को। इन्होंने अवध में क्रांति की थी, अवध। और अपने पुत्र बिरजिस कादिर, अपने पुत्र बिरजिस कादिर को वहाँ का नवाब घोषित कर दिया था, अवध का नवाब। 1956 में अवध का अनेक्सेशन हो गया था, अवध का विलय कर दिया था कुप्रशासन का आरोप लगाकर। तो वहाँ का जो अंतिम नवाब था वाजिद अली शाह, उसको भेजा था, भेज दिया था कलकत्ता, पेंशन देके कलकत्ता भेज दिया था और अवध का विलय कर दिया था। ठीक है दोस्तों, तो वहाँ पे अठारह सत्तावन की क्रांति में अवध पे अठारह सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया और अपने पुत्र बिरजिस कादिर को उन्होंने वहाँ का नवाब घोषित कर दिया था। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। बेगम हजरत महल के शाहजहांपुर प्रवास के दौरान निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी ने मदद की थी? तो बेगम हजरत महल जब शाहजहांपुर चली गई थी तो वहाँ पे मौलवी अहमदुल्ला मौलवी अहमदुल्ला ने उनकी मदद की थी शाहजहांपुर प्रवास के दौरान। ठीक है दोस्तों, ये कहाँ पे है? फैजाबाद। फैजाबाद में इन्होंने क्रांति का नेतृत्व किया था। फैजाबाद में क्रांति का नेतृत्व मौलवी अहमद अहमदुल्ला ने। ये मूल रूप से मद्रास के थे। खान बहादुर खान ने बरेली में नेतृत्व किया। नाना साहिब कानपुर। नाना साहिब ने अपने आप को वहाँ का पेशवा घोषित कर दिया, मराठा मराठा पेशवा घोषित कर दिया इन्होंने। अंतिम मराठा पेशवा था बाजीराव द्वितीय। बाजीराव द्वितीय के ये दत्तक पुत्र थे। बाजीराव द्वितीय को 1818 1818 में जब पेश ये पूरा मराठा साम्राज्य अंग्रेज़ों ने मतलब हस्तगत कर लिया, अंग्रेज़ों के साथ संधि कर ली, तो पेशवा के पद को उन्होंने समाप्त कर दिया। पेशवा को उन्होंने, जो अंतिम पेशवा था बाजीराव द्वितीय को पेंशन देके बिठूर भेज दिया था कानपुर के पास, वहाँ पे छोटी सी जागीर दे दी और वहाँ भेज दिया, और उनका जो राज्य था वो अंग्रेज़ों ने अधिग्रहित कर लिया था। ठीक है दोस्तों, तो कानपुर में जो अठारह सत्तावन की क्रांति थी उसका नेतृत्व किया नाना साहिब ने और खान बहादुर खान ने किया बरेली में। ये खान बहादुर खान है, यही इन्हीं को खान बहादुर खान बख्त खान यही है।
बख्त खान जो बहादुर शाह के मुख्य सेनापति ये थे। तो वास्तविक नेतृत्व जो है बहादुर शाह जफर को तो नाम मतलब ये बनाया था मुगल सम्राट घोषित, मतलब क्रांति का मुख्य नेता उनको किया था, उनके नाम पे सब जगह विद्रोह हुआ था, लेकिन वास्तविक जो संभाल रहे थे 1857 की क्रांति को वो थे बख्त का खान बहादुर खान। ठीक है दोस्तों, लियाकत अली ने इलाहाबाद में नेतृत्व किया था। इलाहाबाद में क्रांति का नेतृत्व किसने किया? लियाकत अली ने। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। 20 सितंबर 1857 को बहादुर शाह द्वितीय, बहादुर शाह जफर को हुमायूं के मकबरे से किस ब्रिटिश अधिकारी ने गिरफ्तार किया था? हेवलॉक और आउट्रम तो थे लखनऊ से संबंधित, लखनऊ रेजिडेंसी को पुनः जीतने में हेवलॉक और आउट्रम, और नील, नील ने इलाहाबाद, इलाहाबाद और बनारस, इन दोनों को पुनः नियंत्रण प्राप्त किया नील ने। Havelock, Outram, brigadier Inglis, Henry Lawrence brigadier Inglis, और हेनरी लॉरेंस यहाँ का था पॉलिटिकल एजेंट हेनरी लॉरेंस। ये सब है लखनऊ, लखनऊ। कॉलिन कैम्बेल मुख्य सेनापति और हडसन एंड निकलसन ये है दिल्ली पे नियंत्रण करने वाले। इसमें से हडसन ने 20 सितंबर 1857 को बहादुर शाह द्वितीय को गिरफ्तार किया था और जो निकलसन था इसकी यहाँ पे मृत्यु हो गई थी। ये इस युद्ध में घायल हो गया था। जब दिल्ली को पुनः जीतने का जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो प्रयास किया था उस प्रयास के दौरान निकलसन गंभीर रूप से घायल हो गया और उसकी मृत्यु हो गई थी। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से ब्रिटिश अधिकारी की दिल्ली पे पुनः नियंत्रण करने के दौरान मृत्यु हो गई थी, तो निकलसन ने उसका। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 5।
पाँच अप्रैल अठारह को तांत्या टोपे किस, किसके विश्वासघात के कारण पकड़े गए थे? माधवराव सिंधिया, यशवंतराव होलकर, भोंसले, मानसिंह नरूका। तो ये जो इसका आंसर है मानसिंह नरूका। ये मानसिंह नरूका था नरवर, नरवर का जमींदार और सिंधिया का सामंत था, सिंधिया का सामंत था। तात्या टोपे ने ग्वालियर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, ग्वालियर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया तात्या टोपे ने ग्वालियर में। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम कौन सा है? मंगल पांडे को फांसी, मेरठ में विद्रोह, झांसी में विद्रोह और बहादुर शाह की गिरफ्तारी। तब हम देख चुके हैं कि बहादुर शाह की गिरफ्तारी कब हुई थी? बीस सितंबर अठारह सौ सत्तावन। मेरठ में विद्रोह, विद्रोह की सबसे पहले शुरुआत मेरठ से ही हुई। तो मेरठ में दस मई अठारह सौ सत्तावन, झांसी में चार जून अठारह सौ सत्तावन, मंगल पांडे को फांसी हुई थी आठ अप्रैल, आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन। मंगल पांडे ने बैरकपुर छावनी में विद्रोह का नेतृत्व किया था, मतलब विद्रोह कर दिया था पहले ही बैरकपुर छावनी में, छावनी में उनतीस मार्च को, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को इसने तीन अंग्रेज अधिकारियों के ऊपर इसने गोली चलाई थी मंगल पांडे ने। तो उसमें से दो लोग वहीं मर गए थे, लेफ्टिनेंट बाग और major sergeant major Hewson, major Hewson. ये तो यही, यहीं से शहीद हो गए, मर गए ये दोनों यहीं इन। और जो एक था हियरसे, हियरसे को गोली मारी जो वो घायल हो गया था।
हियर से घायल हो गया था। तो ये अपने मंगल पांडे के बारे में भी कुछ जान लिया। अब इसका कौन सा कालक्रम सही है? बिल्कुल पहले मंगल पांडे की फांसी, दूसरा मेरठ में विद्रोह, तीसरा झांसी में विद्रोह और चौथा बहादुर शाह जफर। तो एक दो तीन चार इसका ये ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दीवान मनीराम ने किस स्थान पर विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो दीवान मनीराम ने असम में विद्रोह का नेतृत्व किया था। ठीक है, इस दीवान ने असम में, मनीराम ने असम में कंदर्पेश्वर सिंह, कंदर्पेश्वर सिंह को राजा घोषित कर दिया, राजा घोषित किया और विद्रोह शुरू कर दिया। ये नाम मैं वापस लिख देता हूँ, यहाँ पे स्पष्ट नहीं दिख रहा है, कंदर्पेश्वर सिंह। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर आठ, अवध का अंतिम नवाब कौन था? सफदरजंग, वाजिद अली शाह, शुजाउद्दौला, बिरजिस कादिर। ये सब अवध के नवाब हैं और जो ये अंतिम नवाब जो था हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। वाजिद अली शाह को जब अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय हुआ, अठारह सौ छप्पन में जब विलय हुआ था अवध का, उस विलय के दौरान अठारह सौ छप्पन में वाजिद अली शाह यहाँ का अवध का नवाब था, उसको पेंशन देके उसको कलकत्ता भेज दिया था। शुजाउद्दौला और सफदरजंग पहले अवध के नवाब रहे हुए हैं और ये बिरजिस कादिर जो है ये वाजिद अली शाह का पुत्र था और इसको इनकी माँ ने बेगम हजरत महल ने इनको यहाँ का नवाब घोषित कर दिया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। मेरठ छावनी में किस रेजिमेंट के सैनिकों ने विद्रोह किया था? तो इसका आंसर है बीसवीं नेटिव इन्फेंट्री। ये भी प्रश्न सीधा डायरेक्ट बहुत से एग्जाम में पूछा गया है और फिर से पूछे जाने की संभावनाएं है इसकी। ठीक है दोस्तों, और मुख्य रूप से जो प्रश्न आते हैं 1857 की क्रांति में ज़्यादातर कंपटीशन में, तो वो इस प्रकार से आते हैं कि किस जगह पे किसने नेतृत्व किया था। विभिन्न स्थानों पे जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी तो वो कौन थे, वहाँ के नेता कौन थे, स्थानीय नेता कौन थे, इसके बारे में प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं। 1857 की क्रांति का वास्तविक नेतृत्व किसके हाथों में था? बहादुर शाह द्वितीय, बहादुर शाह द्वितीय या बहादुर शाह द्वितीय या बहादुर शाह जफर, कुछ भी दोनों दोनों इसी के नाम है। बहादुर शाह द्वितीय और बहादुर शाह जफर इसी के नाम है। इसको तो इसके इसको मतलब नेता घोषित किया था, लेकिन बहादुर शाह द्वितीय जब ये मेरठ से सबसे पहले जब मेरठ में 10 मई 1857 को जब विद्रोह शुरू हुआ तो मेरठ से सभी लोग जो सैनिक थे, विद्रोही सैनिक, वो चले गए दिल्ली। दूसरे दिन दिल्ली पहुंच गए और वहां जाके बहादुर शाह जफर से मिले और बहादुर शाह जफर को कहा कि भाई आप नेतृत्व संभालिए। तो खान बा ये जो थे जन, जनरल बख्त का, खान बहादुर खान, इन्होंने फिर इनको कन्विंस किया, बहादुर शाह जफर को कन्विंस किया कि आप नेतृत्व संभालिए, आप तैयार हो जाइए, बाकी सब कुछ मैं संभाल दूंगा। तो जनरल बख्त खां जो थे, इनके नेतृत्व में 10 अधिकरण, जो क्रांति के दौरान जो दिल्ली पे नियंत्रण रहा था, तो वो दस अधिक दस अधिकरणों के द्वारा मतलब वो प्रशासन चलाया जाता था। कुल 10 अधिकरण थे, उसमें से 6 अधिकरण थे सैनिक संबंधित, 10 सैनिक अधिकरण थे और 4 थे सामान्य प्रशासन से संबंधित। ठीक है दोस्तों, कुल 10 अधिकरण थे जनरल बख्त खां के। नाना साहिब, नाना साहिब ने कानपुर में नेतृत्व किया था, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। नाना साहिब की जो है पेंशन बंद कर दी थी अंग्रेजों ने, इसलिए नाना साहिब ने विद्रोह किया था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। हाँ, प्रश्न हो गए समाप्त। अब ये है एक सारणी है, इसमें दिया गया किस जगह पे किसने इसका नेतृत्व किया था। ठीक है, क्रांति का नेतृत्व किसने किया था और कब किस जगह पे क्रांति शुरुआत हुई। दिल्ली में क्रांति का बहादुर शाह जफर और बख्त खां, खान बहादुर खान, बख्त खां, यही है। और 11-12 मई 1857 को यहाँ पे क्रांति हुई दिल्ली में। तो सबसे पहले क्रांति हुई मेरठ में, मेरठ में 10 मई को हुई, तो दूसरे दिन 11 मई को दिल्ली पहुँच गए। ठीक है दोस्तों, और ये दिल्ली को विद्रोह को समाप्त किया तो 20 सितंबर बीस सितंबर सत्तावन को दिल्ली पर नियंत्रण प्राप्त कर लिया। बहादुर शाह के दो सन को मार दिया था और उन्हीं दो सन के बदले में दो सन ये आ गए। तो दिल्ली में जिन्होंने वापस नियंत्रण किया उनके नाम के पीछे सन आता है वापस, निकलसन और हडसन। ठीक है दोस्तों। कानपुर में नाना साहिब और तांत्या टोपे, तांत्या टोपे इनके सेनापति थे नाना साहिब के। तो पाँच जून को इन्होंने और कॉलिन कैम्पलो, कैम्पबेल और हेवलॉक इन्होंने यहाँ पे नियंत्रण प्राप्त किया। हेवलॉक ने भी कानपुर पे भी और लखनऊ पे भी हेवलॉक, कॉलिन कैम्पबेल और हेवलॉक यहाँ पे भी है। ठीक है दोस्तों। झांसी ग्वालियर जनरल यूरोज, झांसी और ग्वालियर दोनों पास में ही है। जनरल यूरोज ये वही व्यक्ति है जिन्होंने कहा था, ये जो लक्ष्मीबाई के बारे में जो कहा था कि यहाँ सोई हुई औरत क्रांतिकारियों में अकेली सजग मर्द है, सचेत मर्द है, ऐसा इन्होंने हीरोज ने कहा था झांसी की रानी के बारे में। बिहार में कुंवर सिंह, ये बहुत ही वृद्ध थे, इनको बिहार का सिंह भी कहा जाता है। जगदीशपुर बिहार में आया हुआ है ये, तो कहीं कहीं पे जगदीशपुर नहीं पूछेगा, सीधा बिहार पूछेगा। तो बिहार में क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो कुंवर सिंह ने किया था। विलियम टेलर और विंसेंट आयर ने यहाँ पे नियंत्रण पाया था। फैजाबाद मौलवी अहमदुल्ला यहाँ पे नियंत्रण प्राप्त किया जनरल रेनार्ड ने, और कर्नल नील ने इलाहाबाद और बनारस दोनों पे कर्नल नील ने नियंत्रण प्राप्त किया था। बनारस में भी बहुत ही खून खराबा करके फिर ये नियंत्रण प्राप्त किया था। हर जगह जगह पे फांसी दे दी गई दी थी लोगों को। तो कर्नल नील ने मतलब कत्ले आम मचा दिया था इलाहाबाद और बनारस में। बरेली खान बहादुर खान बख्त खां और विंसेंट आयर कैम्पबेल और इन्होंने दोनों ने मिलकर इसको पुनः नियंत्रण प्राप्त किया था। कुछ और और है जगह वो भी याद रखनी है आपको, जिन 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 स्थानों पे मतलब किसने नेतृत्व किया था। तो मैं कुछ लिख देता हूँ यहाँ पे। फर्रुखाबाद नवाब तफज्जल हुसैन। संबलपुर उड़ीसा में संबलपुर स्थान है, संबलपुर उड़ीसा। तो यहाँ पे सुरेंद्र साई, व उज्जवल साई, इन्होंने यहाँ पे नियंत्रण प्राप्त किया, सॉरी यहाँ पे विद्रोह का नेतृत्व किया। फिर हरियाणा, राव तुलाराम, हरियाणा में राव तुलाराम। आसाम में मनीराम, ये आ गया अपने पहले से क्वेश्चन में आ गया है। सतारा में रंगोजी बापू, सतारा में रंगोजी बापू। मंदसौर, मंदसौर में शहजादा हुमायूं, शहजादा हुमायूं जिसे फिरोज शाह भी इसी का नाम है, फिरोज शाह, शहजादा हुमायूं या फिरोज शाह मंदसौर में। रायपुर, छत्तीसगढ़ रायपुर, रायपुर में नारायण सिंह, राय आ रहा है, इसके नाम में भी राय आ रहा है, नारायण सिंह। ठीक है दोस्तों। फिर मेरठ में कदम सिंह, मेरठ में जो शुरुआत हुई थी तो वहाँ पे मेरठ में कदम सिंह। ठीक है दोस्तों, कुछ एक दो और है जो मैं अगले पेज पे यहाँ पे लिख देता हूँ। मथुरा में भी हुआ था, मथुरा देवी, मथुरा में देवी सिंह, मथुरा देवी के नाम से याद रखना है, मथुरा देवी। मेरठ में कदम सिंह हो गया, संबलपुर में यह हो गया। एक लास्ट सुल्तानपुर रहा, सुल्तानपुर में शहीद हसन, शहीद हसन। ठीक है दोस्तों। सागर, एक सागर है मध्य प्रदेश में, सागर में शेख रमजान, शेख रमजान सागर में। और बस ये लास्ट है गढ़मंडला, गढ़ मंडला में किया था दो लोगों ने, शंकर शाह जो यहाँ के पहले इनके पूर्वज यहाँ के राजा हुआ करते थे, शंकर शाह और राजा ठाकुर प्रसाद, इन दो लोगों ने यहाँ पे क्रांति का नेतृत्व किया था। ठीक है दोस्तों, ये सब, ये भी सब याद रखना कि किस जगह पे किसने नेतृत्व किया था। धन्यवाद दोस्तों। तो 1857 की क्रांति के संबंध में एक और वीडियो हम लेकर आएंगे। ये था आज पार्ट वन और पार्ट टू हम जल्दी लेकर आएंगे। धन्यवाद दोस्तों।